बच्चों, इस क्वेश्चन में एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है जिसका एरिया ए है, प्लेट सेपरेशन डी है और capacitance सी है और इसको फिल किया गया चार डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल से जिनके डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है K one, K two, K three, K four. अगर आप चाहते हो कि इन सारे डाइलेक्ट्रिक मटेरियल को हटा के सिर्फ एक सिंगल डाइलेक्ट्रिक मटेरियल भरा जाए इसके अंदर, उस तब भी जो है कैपेसिटर की capacitance सी ही रहे, तो आप बताओ कि उस डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होगा, उसका कौन से फार्मूला से दिया जाएगा। तो आपको पता है कि जो जिस तरह से ये जुड़े हुए हैं ना, ये कैपेसिटर जो K one, K two, K three हैं, ये ये तीनों आपस में पैरेलल जुड़े हुए हैं क्योंकि एरिया को तीन में डिवाइड किया है ना इन्होंने, इसके पैरेलल में जुड़े हुए हैं और के फोर जो है इनके ही सीरीज में जुड़ा हुआ है, है ना। तो जो के वन, के टू और के थ्री जो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल वाले कैपेसिटर है ना, उनको हम ऐसे शो कर सकते हैं C one, C two, C three parallel में जुड़े हुए हैं और इनका तीनों का मिला के C one plus C two plus C three एक सी इक्विवेलेंट आ जाएगा, है ना। और वो किसके सीरीज में जुड़ा हुआ है, सी फोर के, बिल्कुल सही है। तो जो capacitance होती है उसका फॉर्मूला होता है ये एरिया और ये डिस्टेंस और एप्सिलॉन not और डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट के बीच में ये रिलेशनशिप है। तो बच्चों सी वन की वैल्यू कितनी आएगी, ए बाई थ्री, एरिया का थर्ड पार्ट लिया हुआ उसने, epsilon naught K one upon D by two, distance का हाफ लिया हुआ है ना सी वन ने, तो उसकी जगह हम ऐसे लिख सकते हैं टू बाई थ्री, टू पर चला जाएगा, two by three A epsilon naught K one upon D, है ना। ये सी वन, ये सी टू, ये सी थ्री, अपेक्षा है ना रिस्पेक्टिवली। अब सी फोर क्या होगा, सी फोर तो उसने क्या लिया हुआ है, देखो एरिया, सी फोर ने एरिया जो है पूरा ले रखा है सी, ये इस वाले कैपेसिटर ने, और D, D by two, distance कितनी है डी बाई टू, तो उसको पुट करो तो टू पर चला जाएगा, ये आ जाएगा सी फोर की वैल्यू। अब आपने देखा कि इन तीनों को हम ये C one plus C two plus C three को हम सी इक्विवेलेंट बोल सकते हैं, और जब इसमें आप सीरीज में जुड़े हुए हैं, आप सीरीज का फॉर्मूला होता है one by one by C equivalent plus one by C four, correct. तो आप, आप इसको जब पुट करोगे वैल्यूज इसके अंदर, जो सी नेट निकल के आएगा, और वो नेट की वैल्यू सारी वैल्यूज पुट कर दो, उसमें से कुछ आपके जो कॉमन बाहर आ रहे हैं वो बाहर ले लो, अंदर आ जाएगा K one plus K two plus K three. और जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये आया आपका। अब नीचे से अगर आपको टू को एलिमिनेट करना है तो ऊपर सब जगह तीनों जगह टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो उससे कट जाएगा नीचे वाला टू और आपका ये आंसर आ जाएगा। ये कौन सा ऑप्शन है, ये ऑप्शन है सी करेक्ट।